So hello everyone, welcome back to my YouTube channel Set Time Bound Goal and this is Sandeep भैया। और आज हम बात करने वाले हैं GGSIPU के बारे में। गाइज, जिन जिन लोगों को IPU के अंदर एडमिशन लेना है, मतलब बेसिकली दिल्ली में पढ़ना है, तो वो लोग GGSIPU की काउंसलिंग करा सकते हैं। एक्चुअली होता क्या है कि IPU में, ज-, दिल्ली में पढ़ने के लिए मेनली दो ही काउंसलिंग है। एक है जैक दिल्ली, जो हाई लेवल की काउंसलिंग है, आई मीन वहाँ पर पढ़ने के लिए काफ़ी अच्छा खासा रैंक चाहिए, और दूसरा है GGSIPU, Guru Gobind Singh Indraprastha University. यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए बहुत किसी हाई रैंक के, आ, बहुत बढ़िया रैंक की आवश्यकता नहीं है। अगर आपकी रैंक 1 लाख भी है, 2 लाख भी है, तो भी यहाँ पर एडमिशन हो जाता है। IPU में एडमिशन लेना थोड़ा सा इजी है। तो अगर आपको इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, अ, से के अंदर में जितने भी इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जो IPU के काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन देते हैं, अगर आपको उनमें एडमिशन लेना है तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, क्योंकि ये वीडियो बाप वीडियो है यूट्यूब पर। आई मीन, अ, मतलब यहाँ पर आपको सारा कुछ पता चल जाएगा। जो एक कॉमन डाउट होता है, कॉमन डाउट मीन्स जो भी आपके मन में चल रहा होगा कि भैया मुझे IPU में बैठना चाहिए या नहीं बैठना चाहिए, भैया लास्ट डेट क्या है, भैया इसमें कितने राउंड्स होते हैं, स्पॉट राउंड का प्रोसेस क्या है, स्पॉट राउंड की कट ऑफ्स क्या जाती हैं, और भैया चॉइस फिलिंग कैसे करना है, चॉइस फिलिंग का ऑर्डर क्या होगा, भैया हमने 1500 दे के अपना रज-, एप्लीकेशन फॉर्म तो फिल कर दिया था, बाकी 1001 किस बात के ले रहे हैं। तो सारा कुछ आपको इसी वीडियो के माध्यम से समझने को मिल जाएगा। अगर आप GGSIPU में बैठ रहे हो तो भैया बिल्कुल भी इस वीडियो को मिस मत करना, because it's a very important video for you. और यहाँ पर अच्छी बात यह है कि मैं देने वाला हूँ आपको choice filling order, choice filling and choice locking order. तो गाइस चलिए शुरू करते हैं GGSIPU के बारे में। अच्छा, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले I would like to introduce myself. Guys, I am तीनों मैं ही हूँ, पहले तो मैं बता देता हूँ। I am Sandeep Vishwakarma, BTech from Aligarh Muslim University in electronics and communication engineering. I have already GATE qualified 2 times and मैं पिछले, uh, कई सालों से यूट्यूब पर, अ, बच्चों का मार्गदर्शन कर रहा हूं। मैं बच्चों को उनका बेस्ट कॉलेज ढूँढने में हेल्प कर रहा हूं and I have mentor more than 10,000 plus students, uh, via my YouTube channel and paid counselling also. And, uh, beside a counsellor I am a physics educator. Okay guys, तो चलिए शुरू करते हैं। तो guys this is a information about Guru Gobind Singh. अब Guru Gobind Singh Indraprastha University में अगर आपको एडमिशन लेना है तो पहली बात ये कि आज इसकी लास्ट डेट थी, लेकिन आज ही इन्होंने, अ, एक, अ, नोटिस जारी किया है कि भैया आज लास्ट डेट नहीं है, अब लास्ट डेट जो है 30 तारीख तक है। मतलब जो लोग 1500 का पहले एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर चुके हैं उनको अब 1000 का क्या करना होगा, मैं इसे छोटा कर लेता हूँ थोड़ा सा।
जो भी महानुभाव 1500 का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर चुके हैं, अब उन्हें एक्स्ट्रा 1000 देके अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है काउंसलिंग के लिए। और उसके बाद से काउंसलिंग के लिए जो 1000 है वो भी नॉन रिफंडेबल है और 1500 जो एप्लीकेशन फॉर्म था वो पहले से ही नॉन रिफंडेबल था। अगर आप में से कोई भी मेरा बंधु, कोई भी मेरा भाई अगर एप्लीकेशन नहीं फिल किया है तो पहले 1500 का एप्लीकेशन फिल करो और उसके बाद से क्या करना है आपको, आपको रजिस्ट्रेशन करना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ एक अपने बंधु का, जैसे यहाँ पर देख सकते हो कि पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल, फिल करना पड़ेगा। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद से आपको क्या करना होगा, फर्स्टली आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद से you have to go for that कि वन थाउजेंड का पेमेंट करना है। पहले आपको यहाँ पर जाना है, यहाँ पर जाने के बाद से आप एप्लीकेशन फॉर्म अगर फिल कर चुके हो तो यहाँ लॉग इन कर लेना। यहाँ पे दिखाएगा कि इतना चॉइस है, इतना चॉइस फिल किया आपने। वो चॉइस फिलिंग कैसे करना है मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा, पर हमें यहीं से चॉइस फिलिंग करना होगा। और चॉइस फिलिंग के बाद से हमें सीट एक्सेप्टेंस, जैसे चॉइस फिलिंग के बाद से पहला राउंड जो होगा इसके बाद होगा, मतलब पाँच तारीख तक हमें चॉइस फिल कर लेना है। और पाँच तारीख के बाद से जो पहले राउंड का रिजल्ट वगैरह आएगा, रिजल्ट आने के बाद से हमको सीट एक्सेप्टेंस फीस चालीस हज़ार जमा करना होगा। तो सीट एक्सेप्टेंस फीस कैसे जमा करना होगा हम बता देंगे आपको कि कैसे करना होगा। जैसे यहीं पे आएगा कि आपको क्या करना है कि सीट एक्सेप्टेंस फीस जमा करना है, सीट एक्सेप्टेंस फीस जमा करना है यहाँ पे, तो वो मैं दिखा दूंगा। बट अभी के लिए, अभी के लिए अपन लोग समझते हैं कि सिंपल सिंपल सा लॉजिक है जो हमें करना क्या है। अभी पाँच तारीख तक चॉइस फिलिंग कर लेनी है। अब चॉइस फिलिंग में क्या करना है, कैसे करना है, ये मैं आगे की वीडियो में अभी आगे यहीं पे मैं बताता हूँ। अब अगला पॉइंट ही देखते हैं कि बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि भैया मैनेजमेंट कोटा का क्या हिसाब है। तो देखो यार, हर एक सीट मतलब लगभग ऑलमोस्ट बहुत सारे कॉलेजों में दस परसेंट सीट मैनेजमेंट कोटा के अकॉर्डिंग है। तो आप मैनेजमेंट कोटा के through M S I T में एम आई टी में भी एडमिशन ले सकते हो, देयर इज नो इशू. अगर IPU के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो पचपन परसेंट क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है टेन प्लस टू में, ठीक है, टेन प्लस टू में आपका पचपन परसेंट होना चाहिए। होम स्टेट वाला भी एलिजिबल है, अदर स्टेट वाला भी एलिजिबल है। होम स्टेट का एससी अलग होता है, अदर स्टेट का एससी अलग होता है, आप यहाँ पे देख लेना। पचासी परसेंट सीट जो है होम स्टेट के लिए है और यहाँ पर एससी का, एसटी का, ओबीसी का, डिफेंस का और पीडब्ल्यूडी का ये रिजर्वेशन क्राइटेरिया है। और पचपन परसेंट सीट जो है, पचपन परसेंट सीट जो है आपका अदर स्टेट के लिए है। अदर स्टेट में भी एससी होगा, एसटी होगा, डिफेंस होगा और पीडब्ल्यूडी होगा, लेकिन हर जगह इतना ऐसा नहीं होता है। यूपी में क्या है, यूपी में होम स्टेट वाले ही बस रिजर्वेशन पॉलिसी में भागीदारी होते हैं, अदर स्टेट अदर स्टेट का कोई भी बंदा है उसको ओपन कंसिडर किया जाता है। ये बात ध्यान रखिएगा। यूपी का अलग मसला है, दिल्ली का अलग मसला है, ठीक है।
अगर मैं अब चूंकि चॉइस फॉल Choice Filling बनाते टाइम हमें इस बात का ध्यान रखना होता है, क्योंकि Choice Filling ही मेन है यहाँ पे, Choice Filling के अकॉर्डिंग ही आपको कॉलेज मिलता है। तो उस उस टाइम पे हमें ये ध्यान रखना होता है कि हमें टॉप के कॉलेज को ऊपर डालना होता है कि बेस्ट कॉलेज जो हो हम ऊपर डालें, बेस्ट कॉलेज के साथ बेस्ट ब्रांच को भी हम ऊपर डालें। तो पहली बात हम देखते हैं यूआईसीटी में कितने कॉलेजेस हैं, तो लगभग बीस इक्कीस बाईस कॉलेजेस हैं। इसमें गवर्नमेंट जो कॉलेज है यूआईसीटी दिल्ली है, दूसरा जो है इसी का कैंपस है that is USR Delhi, तीसरा यूएससीटी दिल्ली है और चौथा Delhi institute of tool engineering Okhla में है। तो ये कुछ कॉलेजेस हैं, ये कुछ कॉलेजेस हैं जिनकी फ़ीस मैं इनके सामने मोटा मोटी जो ज़्यादा पॉपुलर है उनकी मैं फ़ीस दे चुका हूँ। इसमें जो ज़्यादा पॉपुलर है that is USICT Delhi, MAIT, MSIT, Bhagwan Parshuram और उसके बाद से Bharati Vidyapeeth, Guru Tegh Bahadur and USR and doctor Akhilesh Das है। इसके बाद से क्या होता है, इसके बाद से तो लेवल काफ़ी मतलब ये भी बहुत अच्छे नहीं है, शुरू के तीन चार को छोड़ दो तो नीचे वाले ठीक ही ठीक हाँ ठीक ठाक हैं, पर उसके बाद से लेवल जो है लो हो जाता है, लेवल लो हो, होता जाता है। मैं जब Choice Filling कराऊंगा आपको तो मैं बताऊंगा कि किसको डालना चाहिए, कहाँ तक डालना चाहिए। अगर देखो मान लो किसी बंदे की एक लाख रैंक है, अब एक लाख रैंक पे अगर उसे यहाँ पे एम एस I T मिल रहा है और उसकी स्टेट में इससे एम एस I T से कुछ बेटर मिल रहा है, तो definitely he should go for better. तो अगर हमें अपने स्टेट में मान लो आईआईटी लखनऊ मिल रहा है, मैं यूपी से हूँ, मान लो मुझे आईआईटी लखनऊ मिल रहा है और यहाँ पे डॉक्टर अखिलेश दास मिल रहा है, तो डेफिनेटली मैं आई यहाँ पे मैं सिर्फ वही कॉलेज डालूंगा जो आईआईटी लखनऊ से बेटर है। जो आईआईटी लखनऊ से बेकार है मैं उसको डाल के यहाँ पैसा थोड़ी ना फंसाऊंगा भाई, चालीस हज़ार देना पड़ जाएगा अभी पहले राउंड में मिल गया तो। पहले राउंड में मान लो तुम्हें कॉलेज मिल गया तो जब तक तुम चालीस हज़ार दोगे नहीं तुम अगले राउंड में अपग्रेडेशन के लिए जा ही नहीं पाओगे। तो सिर्फ वही वही कॉलेजेस डालने हैं जो बेटर हो, जो हमें लगे कि हमें या अगर अपने स्टेट में जो मिल रहा है उससे बेटर मिले तो ही डालना है, अदरवाइज पैसे नहीं फंसाने, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, तो अब आ, लिस्ट प्रेफरेंस लिस्ट कैसे बनाई जाती है मैं आपको बता देता हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा प्रेफरेंस लिस्ट बनाना और आपको पहले से बना के रखना पड़ेगा। अच्छा, बहुत सारे लोग आप में से ऐसे होंगे जो ये कह रहे होंगे कि भैया हमारी काउंसलिंग आप खुद कर दो, पर्सनल काउंसलिंग कर दो। तो गाइज पर्सनल काउंसलिंग के लिए आप हमसे पर्सनल काउंसलिंग करा सकते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ पे जाना। हमारा जो भी चार्ज होगा बहुत नॉमिनल सा चार्ज है आईपीयू का, आई थिंक पंद्रह सौ रुपये। उसमें पंद्रह सौ रुपये में क्या होगा कि आपको एक पर्सनल मेंटर मिलेगा, टाइम टू टाइम मेरे साथ मीटिंग होगी, इवन आपकी आईडी पासवर्ड लेके, अरे वो जिनका मैं दिखा रहा था वो बच्चे, वो हमारे ही स्टूडेंट्स हैं, आपकी आईडी पासवर्ड लेके आपकी Choice Filling भी हम ही करेंगे। और Choice Filling से पहले हम आपसे डिस्कस भी करेंगे कि देखिए भैया हमें कॉलेज डाल रहे हैं, आपको कोई आपत्ति तो नहीं है, अगर आपत्ति है तो बताइए आप कौन-कौन से ब्रांचेज में या कौन-कौन से लोकेशन पे इंटरेस्टेड हैं, because IPU के कॉलेज दिल्ली में भी हैं, नोएडा में भी हैं और आपका हरियाणा में भी है। तो ये टोटली आप पे डिपेंड करेगा कि आप क्या चाहते हो, हम आपके अकॉर्डिंग ही Choice Filling करते हैं, ऐसा नहीं है कि कुछ भी कर लेते हैं, ठीक है। डेटा थोड़ा सा मिस्टेक होगा देख लेना, ठीक है। G N I T, Delhi technical campus, Vivekananda, U S I, U S I T Delhi, J B T, H M R, J I S M, S B I T, ये जैन माइनॉरिटी का कॉलेज है। यहाँ पे जैन माइनॉरिटी और सिख माइनॉरिटी के दो कॉलेजेस हैं, ठीक है। उसके बाद से T I I P S, B M institute of engineering and technology, Delhi institute of technology and management, Sikh minority का कॉलेज है, तो यहाँ पे माइनॉरिटी वालों का भी है। और Delhi institute of tool tool engineering and this is the twenty six number, ये भी गवर्नमेंट है अपना। University school of design and innovation, ये भी अपना गवर्नमेंट कॉलेज है। तो इनके बारे में हम तो आगे अभी डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, पर अब भी देखते हैं चॉइस प्रेफरेंस कैसी बनानी है, ठीक है, क्योंकि अभी मैं बिजी हो जाऊंगा अपने बच्चों के चॉइस प्रेफरेंस बनाने में, तो यूट्यूब पे मैं बना, बता नहीं पाऊंगा। तो अभी मैं चॉइस प्रेफरेंस स्टार्ट होने से पहले मैं इसको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। इसको आप ध्यान से देखिए, मैं अब नॉट गोइंग टू शो कि मतलब एक एक करके नहीं बताने जा रहा हूँ, पर चॉइस प्रेफरेंस बनाने के लिए हमें सबसे पहले टॉप के कॉलेज डिसाइड करने होते हैं और हमें टॉप से ही भरना होता है। तो जैसे है U S I C T Delhi, U S, U S I T को सबसे पहले रखा, इसका computer science and engineering, then U S I C T का information technology, then M A I T का computer science, then M A I T का computer science and technology, computer science and engineering. I am not saying कि आपको क्या करना है ऐसे ही करना है, नहीं, आपको जो बेटर लगे। जैसे आपको सिर्फ गवर्नमेंट ही लेना हो, आपका बजट नहीं हो, तो आप इसके इलेक्ट्रॉनिक्स को ऊपर रख सकते हो, बट जनरली अपन लोग प्राइवेट में सी एस I T या स्पेशलाइजेशन के लिए ही जाते हैं। तो मैं एक रेफरेंस दिखा रहा हूँ, I am not saying कि यही छाप देना। आई, मुझे नहीं पता ना कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आप किस लोकेशन पे जा, जाना चाह रहे हो, आप कितना फीस अफोर्ड कर पा रहे हो। अगर आप हमसे पर्सनली करवाते तो हम आपके लिए पर्सनल बनाते हैं, बट इट्स अ जनरल. इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि कौन सा कॉलेज बेटर है, कौन सा कॉलेज उतना अच्छा नहीं है। और अभी हम आगे उनके कट ऑफ्स वगैरह दिखाने वाले हैं, फीस वगैरह दिखाने वाले हैं, बट हमें पहले से चॉइस प्रेफरेंस बना के रखनी होगी। ऐसा नहीं कि हम वो कर रहे हैं कि मतलब बाद में बना रहे हैं <laughs> वो आ गया तो, ऐसा नहीं है, या किसी आ, का भी उठा के छाप दे रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। और ये भी नहीं करना, बहुत बेटर मैं नहीं समझता हूँ कि किसी से सौ रुपये में, हज़ार रुपये में पीडीएफ खरीद लिया वही भर दिया, नहीं। हमें हमेशा अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चॉइस फिलिंग करनी चाहिए, अपने नीड के अकॉर्डिंग चॉइस फिलिंग करनी चाहिए, अपने रिसर्च से करना चाहिए। हाँ, अगर कोई पर्सनल कर रहा है तो ठीक है, उससे आप करवा सकते हो, नो इश्यू। उसके बाद से महाराजा अग्रसेन का computer science and technology, M A I T का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, M A I T का इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, फिर एम ए I T का A I and machine learning, M A I M S, उसके बाद एम एस I T का कंप्यूटर साइंस, एम ए I T का I T, मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग। अच्छा, इसमें आपको डिफरेंस भी पता होना चाहिए, सी एस सी क्या है, I T क्या है, I T and engineering क्या है, ठीक है, ट्रिपल ई क्या है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग क्या है, A I and data science क्या है, किसका फ्यूचर में ज़्यादा स्कोप है, आपके आपके बच्चे के लिए फ्यूचर में क्या ज़्यादा बेटर होने वाला है, इन सबको ध्यान में रखते हुए चॉइस प्रेफरेंस बनाना चाहिए। हमने एक बेसिक चॉइस प्रेफरेंस आपको बना के दिखा दिया, ठीक है, आप इसी के अकॉर्डिंग अपनी चॉइस प्रेफरेंस भी बनाइएगा। तो ये क्या रहेगा, ये आपके लिए थोड़ा सा एक रेफरेंस का काम करेगा, आपके लिए भी हेल्पफुल होगा। लेकिन मैं पहले बोल रहा हूँ चॉइस प्रेफरेंस बना के पहले रख लेना, बिल्कुल भी लास्ट का वेट नहीं करना कि ओ हो हम लास्ट में बनाएंगे, जब चॉइस ऑर्डर भरना होगा तो हम भरेंगे, या साइबर कैफे वाले भैया से पूछ के भरेंगे। ये काम बिल्कुल मत करना, बिकॉज इसमें क्या होगा कि फिर गड़बड़ हो जाएगा। और उन चॉइसेस को कभी मत भरना जो कॉलेज आपको लेना ही नहीं हो। सीधा सा फंडा हो, सीधा सा फंडा ही ध्यान रखना, वरना हमेशा फंसोगे। सिर्फ वही कॉलेज डालना जहां तक तुम जा सकते हो। कॉलेजों की कमी नहीं है इंडिया में, मजबूरी सोच के मत भरना। जितना आ, आ, बहुत ज़्यादा भी भरना हमेशा हानिकारक होता है और बहुत कम भी भरना हमें हमारे लिए हानिकारक होता है। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शंस डालने हैं, लेकिन वही ऑप्शन डालने हैं जो हम ले पाएँ। चलो हम थोड़ा सा कट ऑफ देखते हैं। कट ऑफ देखते हैं तो कैटेगरी वाइज हम कट ऑफ देखेंगे। तो देखो होम स्टेट जहां लिखा होगा एच एस मतलब होम स्टेट, और एनओ छोड़ो, डी एफ मतलब डिफेंस, एब्रीविएशन अभी हम आगे यूज करेंगे। एच एस मतलब home state, physical handicapped, home state open, home state S C, home state S C S T, other state defence, other state physical handicapped, other state open, other state S C, other state S T. Same इसमें भी यही है, अदर स्टेट ई डब्ल्यू एस, ठीक है, अदर स्टेट डिफेंस, वही वाला वही वाला है। तो ये एब्रीविएशन अभी हम आगे यूज करेंगे कट ऑफ के टाइम में, तो तुम कंफ्यूज मत होना, ठीक है। That will be very helpful for you. तो ये वीडियो अगर अच्छी लगे ना तो प्लीज़ यार लाइक करने में कंजूसी नहीं करना, ठीक है। पहले नंबर का कॉलेज जो है U I C T, U I C T New Delhi. अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे होम स्टेट बीसी को कहाँ तक इसका लोवेस्ट ब्रांच मिला था, तो देखो ये हमेशा ड्यूअल डिग्री कराता है, मतलब फाइव ईयर का कोर्स है इसका, बीटेक प्लस एमटेक साथ में। तो ये छः लाख तक होम स्टेट को बायोटेक्नोलॉजी में एडमिशन दिया था <coughs> ओबीसी को। रेड वाला जो लिखा हूं ना वो अदर स्टेट का है, वो अदर स्टेट का है। ब्लैक वाला जो है होम स्टेट का है, ध्यान रखना। अगर मैं सीएससी की बात करूं तो लगभग लगभग अदर स्टेट को बहत्तर हज़ार तक देखने को मिलेगा और होम स्टेट को अट्ठाईस हज़ार तक देखने को मिलेगा। और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो लगभग लगभग यहाँ पे लगभग लगभग चालीस हज़ार तक यहाँ पे देखने को मिला हुआ था होम स्टेट वालों को। अगर मैं आईटी की बात करूँ तो लगभग लगभग ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, मिसप्रिंट है। आईटी की बात करूं तो दैट इज़ आपको लगभग लगभग पंचानवे हज़ार तक होम स्टेट को देखने को मिला था। और बीसी में, बीसी बीसी होम स्टेट बीसी। और अगर मैं बात करूं होम स्टेट ईडब्ल्यूएस में तो 45 तक देखने को मिला था और अदर स्टेट बीसी को इकतीस हज़ार तक देखने को मिला था। तो काफ़ी लो रैंक तक जाके बंद हो रहा है ये सारा पूरा year wise data, year wise data you can also see. हाँ ठीक है, ठीक है। एससी को लगभग एक लाख चौहत्तर हज़ार तक, मतलब पौने दो लाख तक देखने को मिला था। और अगर आप यूपी के एससी हैं तो लगभग आपको तिरानवे हज़ार छः सौ सैंतीस तक देखने को मिला था, ठीक है। इसकी टोटल फीस इतनी है, एटी थाउजेंड पर ईयर है, हाईएस्ट पैकेज फोर्टी फाइव लाख है और एवरेज प्लेसमेंट पैकेज बारह लाख है। प्रेफरेंस बनाते टाइम हमें एवरेज प्लेसमेंट का ध्यान रखना चाहिए, उसके बाद से हमें कट ऑफ का भी ध्यान रखना चाहिए, उसके बाद से हमें वहाँ की फैकल्टी, फैसिलिटी, कॉलेज का इन्वायरमेंट, एक्सपोजर, N I R F ranking, दूसरे रैंकिंग्स का भी ध्यान रखना चाहिए और ये देखना चाहिए कि वो कॉलेज क्या हमारे लिए कंफर्टेबल है या नहीं है, हमारे बजट में आता है या नहीं है, इन सारी चीज़ों का भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। वहाँ की फैकल्टी कैसी है, उनका क्या मतलब एक पास्ट एक्सपीरियंस रहा है, ये सब काफ़ी मायने रखते हैं हम एडमिशन लेने के लिए, एडमिशन लेने के टाइम में। आप किसी भी कॉलेज में ऐसे नहीं एडमिशन ले लेना चाहिए, बिकॉज क्या है ना कि आप वहाँ चार साल देने वाले हो और आपके जीवन का एक मतलब नया पड़ाव वहीं से शुरू होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट काम है, तो इसमें जल्दीबाजी कभी मत करना, भले टाइम लेना, रिसर्च करना, आराम से एडमिशन लेना। अगला कॉलेज है दैट इज़ महाराजा अग्रसेन। ये सारा सारा हो, होम स्टेट वालों का कट ऑफ है। E I N D L एक लाख बहत्तर हज़ार तक मिला था, सी एस सी अस्सी हज़ार तक मिला था, सी एस सी सिर्फ टू बानवे हज़ार तक मिला था, आई टी बानवे हज़ार एक सौ पाँच रैंक तक मिला था और मैकेनिकल लगभग दो लाख पंद्रह हज़ार तक मिला था। और एस सी वालों के तो बल्ले बल्ले हैं, छः छः लाख तक मिला था, सी एस सी तीन लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड तक, सी एस सी टू काफ़ी हाई रैंक तक मिला था, मतलब ठीक है, ट्रिपल ई सात लाख रैंक तक मिला था और ई सी लगभग का मतलब ठीक है, अच्छे खासे रैंक तक आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। मैकेनिकल पाँच लाख तक आपको देखने को मिला था। अगर मैं बात करूं Maharaja Agrasen institute of technology की, तो ये अदर स्टेट है, होम स्टेट नहीं, अदर स्टेट ले लो, अदर स्टेट ले लो, अदर स्टेट ले लो, अदर स्टेट, ठीक है। ए आई अदर स्टेट में अगर आप डिफेंस में हो तो दो लाख इक्यानवे हज़ार तक देखने को मिला था और अगर आप ओपन कैटेगरी से हो तो ए आई एंड डी एस लगभग पैंतीस हज़ार तक देखने को मिला था। A I N M L, A I N M C S C एक बार, okay so sorry sorry for that, actually थोड़ा सा इंपोर्ट करते टाइम uh, मुझे लगता है टाइमिंग मिस्टेक हो गया होगा, बट डोंट वरी, ठीक है। ओके, अपन लोग ऑफिशियल डेटा से देख लेते हैं, ठीक है। पहले मैं दिल्ली रीजन वालों की बात कर लेता हूँ। तो दिल्ली रीजन वालों की बात अगर अपन लोग कर लें, ठीक है, तो देखो ये जो ऑफिशियल डेटा है, ये जो ऑफिशियल डेटा है इसमें क्या है कि यहाँ इसे मैं अभी उसमें डाल देता हूँ, ठीक है, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी फिर तो, ठीक है, मैं Telegram group में डाल देता हूँ, Telegram group में डाल देता हूँ। पढ़ना मैंने सिखा दिया है कि home state BC, home state EWS, एकदम सिंपली जिन जिन कॉलेजों का आपको देखना है आप यहाँ से जाके देख सकते हो कि जैसे आ, अपन लोग अगर अपन लोग गुरु तेग बहादुर देखें तो गुरु तेग बहादुर का मैक्सिमम जो गया था, मैक्सिमम जो गया था कहाँ तक गया था, ठीक है, जैसे होम स्टेट ओपन में कहाँ कहाँ तक गया था, होम स्टेट ओपन में ए I N D S का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड डी एस का जो गया था एक लाख समथिंग गया था, मतलब यहाँ पे स्टार्ट हुआ था और एक लाख चौवन पे जाके बंद हुआ था। और अगर एस सी का देखें तो लगभग लगभग सेवन लाख मिनिमम, सेवन लाख पे थर्ड राउंड में स्टार्ट हुआ था और लास्ट राउंड आठ लाख पे जाके बंद हुआ था। तो काफ़ी मतलब हाई रैंक तक तुम्हें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सारे कॉलेजों हैं, कॉलेज कॉलेजेस की लिस्ट है, महाराजा अग्रसेन, जो भी U S I C T, U I T, सारा का सारा मैंने यहाँ पे डाल रखा है, तो डोंट वरी फॉर दैट. और सेम चीज़ वही है, सेम चीज़ इनके लिए भी है।
सेम चीज़ ऑल इंडिया रीजन में भी है। ऑल इंडिया जैसे भारतीय विद्यापीठ है, भारतीय विद्यापीठ में अगर अपने को देखना हो कि कहाँ तक आ, किस किस रैंक से किस रैंक तक मिलना मिल रहा है, तो वी कैन हम यहाँ से अपना अपन लोग देख सकते हैं कि कौन से कॉलेज में कहाँ तक इन्होंने दिया हुआ है, USICT में कहाँ तक दिया हुआ है ड्यूअल डिग्री में, तो ये आपको समझ में आना चाहिए कि व्हाट, ठीक है। अब जैसे इसमें एक चीज़ मैं बताना भूल गया था, N O K A A I मतलब ऑल इंडिया, वो अदर स्टेट, ए आई मतलब ऑल इंडिया मतलब अदर स्टेट वालों के लिए, के मतलब कश्मीरी माइग्रेंट, दैट्स इट, बस इतना आप याद रखिएगा, ठीक है, बस सिंपल। तो यहाँ से आप कट ऑफ का एक बार वो कर लीजिएगा। मैंने कट ऑफ जिसमें हमने इंपोर्ट करा था इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, but don't worry, sorry for that, but मैं गलत कभी नहीं बताऊंगा, डोंट वरी गाइज, इतना भी मैं वो नहीं हूँ कि मैं तुम्हें गलत बता के जाऊँ, गलत डेटा मैं कभी नहीं देता हूँ। कई बार बनाने में इशू होता है, मैं ना ना नहीं करूँगा, और कई बार हम कुछ डेटा वेरीफाई भी नहीं कर पाते हैं, पर ठीक है, इसमें मैं एक वीडियो बना दूंगा कट ऑफ पे, कट ऑफ पे एक डिटेल वीडियो बना दूंगा अच्छे से वेरीफाई करके, बट कोई नहीं। आज अभी क्या है कि IPU की बात चली रही है, तो चलो हम आगे बात करते हैं IPU में, ठीक है। अब देखो IPU में क्या है कि सबसे पहले आपको क्या करना, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अभी तीस तारीख से पहले पहले तक आपको सबसे सिंपल सा लॉजिक ये है कि तीस तारीख से पहले पहले तक आपको फॉर्म फिल करना है। तीस तारीख से पहले पहले तक फॉर्म फिल करने के बाद से आपको पाँच तारीख तक प्रेफरेंस ऑर्डर बनाना है। प्रेफरेंस ऑर्डर ऑलरेडी ऑलरेडी मैं देख वो कर चुका हूँ। अगर आपने एक हज़ार तक पेमेंट, एक हज़ार का पेमेंट नहीं किया है तो एक हज़ार का फटाफट पेमेंट करिए। और आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि भैया जो कॉलेज के लिस्ट आप दिखा रहे हो इसके कट ऑफ्स क्या है, इसमें से कौन कौन कॉलेज में जाना ज़्यादा बेहतर है। तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ये बस शुरू के जो सात आठ कॉलेजेस हैं ये बेहतर हैं, और जो गवर्नमेंट वाले हैं उसमें से कुछ बेहतर हैं। तो अब सबको एक वीडियो में थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा वीडियो। और कट ऑफ में शुरू के जो टॉप टेन कॉलेज हैं IPU के अंदर जो भी टॉप टेन कॉलेज है, मैं उनका कट ऑफ आज दिखाने की सोचा था, डिटेल में डिस्कस करने की सोचा था, इवन स्पॉट भी लेके आने की सोचा था, बट कोई बात नहीं, नेक्स्ट वीडियो में कट ऑफ ही कर लेंगे यार। बट कितने लोग कट ऑफ की डिटेल वीडियो चाहते हैं इसके बारे में जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर huge number of candidates same comment करेंगे तो definitely I will take video on that. तो आई होप आपको IPU के बारे में क्लियर हो गया होगा। अब आपके मन में आएगा भैया आगे का शेड्यूल क्या है, तो देखो उसके आगे का शेड्यूल अभी इन्होंने डाला ही नहीं है। सिंपल सा लॉजिक है कि आगे का शेड्यूल मैं तुम्हें दिखा देता हूँ। ये अभी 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 ये नया नया है, अभी जो आया है आज ही आया है, इनका जो भी आगे का शेड्यूल है, ठीक है। देखो देखो ये 25 तारीख को इन्होंने डाला है, ठीक है। इसमें इन्होंने साफ साफ बोला है कि 30 तारीख तक डेट बढ़ाई गई है, पाँच तारीख तक ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगा एंड चॉइस फिलिंग होगी, ठीक है। चॉइस प्रेफरेंस राउंड वन पाँच तारीख तक होगा। उसके बाद से इन्होंने अभी पूरा फुल इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है कि अभी राउंड सेकंड कब स्टार्ट होगा और क्या स्टार्ट होगा क्या नहीं स्टार्ट होगा, ठीक है। तो इसके बाद जो भी स्टार्ट होगा आप लोग बताएंगे कि क्या स्टार्ट होगा, लेकिन ये ध्यान रखिएगा चालीस हज़ार तैयार रखिएगा। राउंड वन के बाद जब आपको सीट मिलेगी तो सीट एक्सेप्टेंस फीस फोर्टी थाउजेंड आपको पे करना होगा। अगर इसके अलावा आपके मन में कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताइए। और कट ऑफ वाली वीडियो के लिए सॉरी, कट ऑफ में डिटेल में डिस्कस नहीं कर पाया, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक, टाइपिंग एरर की वजह से, क्योंकि इसीलिए मैं व्हाइट बोर्ड ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, गलती नहीं होती है। बट कोई बात नहीं गाइस, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।